गेहूं की रोटी में आईरिन, सिलिनियन, मेगनेशियम, कारगो हाइडरेट, डायेटरी फाइबर और प्रोटीन होता है, जो हमारे हेल्थ के लिए काफी अच्छा होता है वैसे तो रोटी कई तरके होते हैं जैसे मिसी की रोटी, मकाई की रोटी, बाजरी की रोटी, चाबल की रोटी और कई सारे लेकिन गेहू की रोटी सबसे ज्यादा लोग प्रियर और ज्यादा हेल्दी माना जाता है गेहू की रोटी में selenium होता है जो हमारे बोडी में cancer होने की tendency को कम करता है गेहू की रोटी में protein और calcium होता है जो हमारे muscles को strong बनाता है जिससे joint pain कम होता है और आराम मिलता है iron की कमी के बज़े से हमारे बोडी में खून कम हो जाता है गेहू की रोटी में iron होता है जिससे शरीर में खून की कभी नहीं होती गेहू की रोटी में dietary fiber और carbohydrate होता है जिससे हमारा digestion system strong और ठीक रहता है बोडी में insulin और glucose का level बढ़ने से diabetes होता है अगर हम गेहू की रोटी को अपने खाने में शामिल करें तो insulin और glucose का level कंट्रोल में रहेगा और diabetes होने का खत्रा भी कम हो जाएगा इसमें phosphorus होता है जिससे दाथ strong होता है और gum की problem को भी दूर करता है आज कल blood pressure की problem आम हो गई है गेहू की रोटी से blood pressure को control किया जा सकता है क्योंकि इसमें potassium होता है जो blood pressure को normal करने में बदद करता है गेहू की रोटी खाने से पथरी यानि kidney stone होने के chances कम होते हैं क्योंकि इसमें fiber होता है जो पथरी को बढ़ने से रोपता है गेहू के आटे में कोलेस्ट्रॉल नहीं होता जिससे हार्ट की प्रॉब्लम नहीं होती और अगर है तो हार्ट की प्रोब्लम दूर हो जाती है तो आज से ही अपने खाने में कम से कम 2 गेहूं यानी वीड की रोटी को जरूर शामल करें और healthy रहें आप जानकर हैरान होंगे कि गेहु के रस को पीने से आपको क्या-क्या लाब होगा सही जानकरी नहीं होने के कारण हम इसका सही उप्योग नहीं कर पाते हैं गेहु के रस में खलोडो फिल, जेंक, आयन, आयोटीन, मिनेरल्स, बितमिन्स और कई तरगे नीट्रियन्ज पाय जाते हैं वीट ग्लास में खलोडोफल होता है जिसे ग्रीन ब्लड के नाम से भी जाना जाता है ये body में oxygen के साथ mix हो जाता है जिससे red blood cells और white blood cells का डिलबार होता है और हमें blood की कभी से बचाता है और blood increase करता है weed grass body के पाचन तत्रों को बनाई रखती है इसमें magnesium पाए जाती है और साथ ही कई प्रकार के alkaline minerals भी होते हैं जो शरीर को acidity, ulcer, pate dirt, मूँ के छाले और dust को होने से रोकते हैं body में oxygen की कमी से कई करतार के cancer और infections हो जाते हैं weed grass juice में chlorophyll और कई तरह के minerals होते हैं जो cancer और infection से बचाता है रोज सुबह या शाम को दो glass weed grass juice पीने से cancer और infections नहीं होता अपने immune system को strong करने के लिए A class weed grass का juice रोज पीए और फर्क देखे weed grass में chlorophyll fiber अच्छी quantity में होती है जो piles के इलाज के लिए फायदे मन होता है तीन महिने तक रोज दिन में दो बार weed grass juice पीने से piles यानि बावासिर से आराम मिलेगा weed grass में vitamin A होता है जो हमारी आँकों के लिए बहुत जरूरी होता है जिन लोगों की आँकों की रोशनी कम हो गई है उन्हें दिन में दो बार weed grass का juice पीना चाहिए इससे उनकी आँकों की रोशनी वापस आ जाएगी और चेश्मा उतर जाएगा अगर आपके मूँसे बद्गू आती है तो रोज सुबेh weed grass के 6-7 पत्ते कच्चा चबाए इससे आपके मूँसे बद्गू आना बंध हो जाएगा एक और बात, सब लोग आपको ये तो कहते हैं कि weed grass का juice पीना चाहिए लेकिन आपको ये कोई ने बताता कि weed grass का juice कब पीना चाहिए और कब नहीं पीना चाहिए weed grass पीना शुरू कर रहे हैं तो ध्यान रहे शुरू के कुछ दिन आपको सर्थी जुखाम, गुखार, कब्स जैसे बिमारी हो सकती है लेकिन घबराने की कोई ज़रूद नहीं है बॉडी से टॉक्सिन या यू करने विशाले पदाब निकलने पर ऐसी लक्षन दिखते हैं सुबग खाली पेट वीरप्रास जूस पीने से सबसे ज्यादा खायदा होता है वैसे तो दिन में जूस किसी भी समय पी सकते हैं लेकिन ध्यान रहे जूस पीने के आदा गंटा पहले और आदा गंटा बाद कुछ ना खाया हो इसी तरह के और देशी नुश्कों के बारे में जानने के लिए अभी हमारे चैनल Life Care को सबस्क्राइब करें और अपनी फ्रेंज और फैमिलीज के साथ शेर करना न भूले Life Care Care का मकसत है बड़ी से बड़ी बिमारी को दूर भगाना और छोटी से छोटी बिमारी को पास ना आरे दिना So take care and stay healthy